HCF of one six and two four using prime factorization method. इस video को पूरा देखिए, अन्य video की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, उन्हें भी जाकर देखिए। यहाँ पर करना क्या है दोस्तों, इनके प्राइम फैक्टर करने के लिए प्राइम नंबर से डिवाइड करना है, यानी अभाज्य संख्याओं से भाग करना है अभाज्य गुणनखंड के लिए। तो अभाज्य संख्या देखिए यहाँ पर मैंने कुछ लिख रखी है, ठीक है। मैं अपना दो से भाग करना शुरू करूँगा। देखिए इसमें दो का भाग किया कितना आपका एट टाइम चला गया। उसके बाद इसमें अगेन दो का भाग किया कितना फोर टाइम चला गया। इसमें दो का भाग किया कितना टू टाइम चला गया। टू में टू का डिवाइड किया आपका वन टाइम चला गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टू फोर में हमने टू का डिवाइड किया कितना वन टू टाइम चला गया। इसमें हमने टू का डिवाइड किया कितना सिक्स टाइम चला गया। इसमें हमने टू का डिवाइड किया कितना थ्री टाइम, थ्री में थ्री का डिवाइड वन टाइम। ऐसे आप साइड में डिवाइड करके चेक कर सकते हैं। जैसे टू का डिवाइड कर रहा हूँ वन टाइम चला गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ले आया कितना टू टाइम चला गया, माइनस किया जीरो आ गया। ओके, डिवाइड करना है, यदि आपको नहीं आ रहा है तो मैं इसके लिए आपको अलग से video बनाकर दे दूँगा। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको तो चाहिए HCF. तो HCF के लिए ध्यान से देखो, यहाँ पर देखो वन सिक्स के फैक्टर क्या आए हैं आपका, ये आपके वन सिक्स के factor two multiply two multiply two multiply two और टू फोर के फैक्टर है देखो ये आपके two multiply two multiply two multiply three. अब आपको HCF में दोनों के कॉमन फैक्टर लेने हैं, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है, ये आपका कॉमन फैक्टर है। अगेन देखो ये आपका कॉमन फैक्टर है, अगेन देखो ये आपका कॉमन फैक्टर। उसके बाद टू यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, थ्री यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं, इनका मल्टीप्लाई कर दो कितना आ गया एट आ गया। तो यहाँ पे इनका आपका HCF कितना है एट है। धन्यवाद।